Hello friends, Yamika education news में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं एलडीसी भर्ती परीक्षा परिणाम को लेकर आरएसएम एसएसबी result या बना मजाक, पूरी न्यूज को देखते हैं। कनिष्ठ सहायक लिपिक ग्रेड द्वितीय सीधी भर्ती परीक्षा 2018 का मामला। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने 14 फरवरी को जारी किया है परिणाम। पहले दो बार जारी किया संशोधित परिणाम, अब फाइनल result में भी गड़बड़ी। जयपुर, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की परीक्षाएँ मजाक बन गई हैं। लाइब्रेरियन ग्रेड टू की परीक्षा का पेपर आउट होने के कारण निरस्त करना पड़ा था। लगता है इसके बावजूद राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने कोई सबक नहीं सीखा है। कल घोषित किए गए कनिष्ठ सहायक लिपिक ग्रेड द्वितीय सीधी भर्ती परीक्षा 2018 परिणाम में भी गड़बड़ियाँ सामने आने लगी हैं। ये है मामला। जानकारी के अनुसार ओबीसी महिला वर्ग की अभ्यर्थी सरिता रोल नंबर बाईस अड़तालीस सात सौ छप्पन ने कनिष्ठ सहायक लिपिक ग्रेड द्वितीय सीधी भर्ती परीक्षा 2018 के प्रथम चरण में परीक्षा दी थी। सरिता को कुल दो सौ उनतीस पॉइंट छियानवे अड़सठ अंक प्राप्त हुए हैं, जबकि ओबीसी महिला वर्ग की कट ऑफ दो सौ दो पॉइंट अट्ठावन इक्यानवे अंक गई है। सामान्य वर्ग की महिला श्रेणी कट ऑफ दो सौ नौ पॉइंट पंद्रह इकतीस गई है। सामान्य वर्ग पुरुष की कट ऑफ भी दो सौ बीस पॉइंट इक्यानवे छब्बीस गई है। महिला अभ्यर्थी सरिता ने सभी श्रेणियों के कट ऑफ में सबसे ज़्यादा अंक मिले हैं। इसके बावजूद चौदह फरवरी 2020 को जारी परिणाम में उसका नाम शामिल नहीं है, जबकि अभ्यर्थी सरिता को दस्तावेज सत्यापन और पात्रता जाँच संबंधी तमाम प्रक्रियाओं में सही पाया गया था। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने पात्रता जाँच, दस्तावेज सत्यापन, जीवमितीय प्रमाणन और सत्यापन 24 दिसंबर 2019 से 8 फरवरी 2020 तक एवं 13 फरवरी 2020 को करवाया था। पहले भी दो बार जारी हुआ संशोधित परिणाम। कनिष्ठ सहायक लिपिक ग्रेड द्वितीय सीधी भर्ती परीक्षा 2018 परीक्षा दो चरणों में हुई थी। प्रथम चरण का परिणाम 7 मार्च 2019 को जारी किया गया था। इसके बाद संशोधित परिणाम 19 मार्च 2019 को जारी हुआ। दूसरी बार संशोधित परिणाम 10 मई 2019 को जारी किया गया, जबकि द्वितीय चरण का परिणाम 25 अक्टूबर 2019 को घोषित किया गया। महिला अभ्यर्थी सरिता ने प्रथम चरण में पेपर दिया था। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने प्रथम चरण के परिणाम तीन बार में घोषित किया। उस दौरान में भी गड़बड़ियाँ सामने आई थी। अब अंतिम result में भी गड़बड़ियाँ सामने आने लगी हैं। उधर दूसरी तरफ देखें तो पल्ला झाड़ रहे हैं जिम्मेदार। देखिए।
क्या कहा है? मैं अभी बाहर हूँ, सोमवार को इस गड़बड़ी के बारे में पता करवाएंगे। बी एल जाटावत, अध्यक्ष, राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग। इधर देखिए, राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग में यदि कोई गड़बड़ियां हुई हैं तो इसमें भी कुछ नहीं कर सकता। हमें जिन अभ्यर्थियों की लिस्ट मिलेगी उन्हें नियुक्ति दे दी जाएगी। डीओपी विभाग मुख्यमंत्री के अधीन आता है, वही कुछ कर पाएंगे। गोविंद डोटासरा, शिक्षा राज्य मंत्री, राजस्थान। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने देखा कि सरिता नाम की जो अभ्यर्थी है दो सौ उनतीस मार्क लाई, यानी दो सौ उनतीस से अधिक मार्क थे, लेकिन फिर भी उसका किसी भी कैटेगरी में चयन नहीं हो पाया। आखिर क्या है ये मामला, उससे जुड़ी खबर मैंने आप सभी को बताई। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।